नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. आपको पता है कि 19 जनवरी को बिहार में मानव श्रृंखला का आयोजन किया जा रहा है और इसका मकसद है पर्यावरण की रक्षा करना। लेकिन कांग्रेसियों की क्या राय है इस मानव श्रृंखला को लेकर? कांग्रेसी नेता पर्यावरण को बचाने के पक्ष में है या बर्बाद करने के पक्ष में?
देखिए, जब पर्यावरण का सवाल है, जल जीवन हरियाली के बारे में पूछ रहे हैं, इनका आइटम जो है वो तो अच्छा है, लेकिन जब आदमी भूखा पेट रहता है, यहाँ क्या क्या बेरोजगारी की समस्या है, यहाँ महिलाओं के उत्पीड़न का समस्या है, यहाँ अर्थव्यवस्था का समस्या है, यहाँ स्वास्थ्य का समस्या है, शिक्षा का समस्या है। जब समस्या से भरपूर हो तो उसमें हरियाली कैसे हो सकती है?
नहीं सर, मैं नहीं मानता हूँ। पहले तो आपको हवा चाहिए, पानी चाहिए, तब जीवन रहेगा और उसके बाद सारी जरूरतें पूरी होंगी। आप जो प्राथमिकता देनी चाहिए उसको आप प्राथमिकता नहीं दे रहे हैं, आप शुरू कर रहे हैं पीछे से। ये क्यों? मतलब अच्छी, अच्छे काम की तारीफ क्यों नहीं करते?
शिक्षा, स्वास्थ्य और सुरक्षा ये बहुत आवश्यक चीज़ है।
जीवन रहेगा तब ना।
जीवन रहेगा, जीवन तो है ही, उसको और हरियर हरियर हरियाली लाना चाह
और उसको हरियर और करना है ना जी।
तो हम समझते हैं जहाँ इतना इतना बड़ा समस्या राज्य के सामने हो, वहाँ सिर्फ जल जीवन और हरियाली पर मैं ध्यान दे करके, यहाँ शिक्षक हैं, इनको दरमाहा नहीं मिल रहा है, यहाँ स्वास्थ्य में दवाई नहीं मिल रहा है, यहाँ महिलाओं को सुरक्षा नहीं मिल रहा है, और जिस शिक्षक को आप पेमेंट भी नहीं दे रहे हैं उसको बाई फोर्स लाइन में लगवा रहे हैं, छात्र को लाइन में लगवा रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे को। हम समझते हैं ये कहीं से भी उचित नहीं है। स्कीम अच्छा है, अगर ये सब कुछ सही रहे, शिक्षा, स्वास्थ्य और सुरक्षा, तब अगर ये बात होती तो हम लोग इनको स्वागत करते।
लेकिन मदन मोहन झा जी, आप जिस तरह से कह रहे हैं कि स्कीम अच्छा है लेकिन तारीफ नहीं कर रहे हैं, सही समय नहीं बता रहे हैं उसके लिए, ठीक है?
नहीं, नहीं।
मुझे तो लगता है कि विपक्ष की नियति ही हो गई है, मतलब विपक्ष का मतलब कि सत्ता पक्ष का हर काम का विरोध करना, चाहे वो अच्छा काम करे या बुरा काम करे।
जब सत्ता पक्ष का मकसद ही अपना इमेज चमकाना हो, आप क्या समझते हैं राज्य के लिए कर रहे हैं? इतना बड़ा खर्चा करके राज्य का अपना इमेज चमका रहे हैं और उसी सिर्फ सिर्फ अपना सम, चेहरा चमका रहे हैं।
अपना चेहरा चमका रहे हैं, जिसकी सरकार होती है सर, वो विज्ञापन छपता है तो उस सरकार के मुखिया का चेहरा ही चमकता है और वो सरकारी खर्चे से चमकता है। कौन नई बात है?
जिस तरह से मिसयूज कर रहे हैं ये धन का और पावर का, हम समझते हैं इससे पहले कोई भी सरकार इस तरह से दुरुपयोग सरकारी धन का नहीं की थी स्टेट में, और हम समझते हैं ये उचित भी नहीं है कहीं से।
यानी पर्यावरण को बचाने की मुहिम में आप शामिल नहीं होंगे?
नहीं, सब
कांग्रेसी नहीं मानता कि अभी जरूरत है पर्यावरण को लेकर चिंता करने की।
पर्यावरण में तो शामिल नहीं ही होंगे अभी, लेकिन मैं समझता हूँ इसकी कोई आवश्यकता नहीं थी। ये गलत निर्णय है अभी के परिप्रेक्ष्य में।
क्या सलाह देंगे, क्या करना चाहिए था? पर्यावरण को छोड़कर कौन से मुद्दे पर मानव श्रृंखला का आयोजन करना?
बेरोजगारी की समस्या पर करते, अभी शिक्षक का जो उत्पीड़न हो रहा है, उनको दरमाहा नहीं मिल रहा है, उस पर करते, इस पर आप स्वास्थ्य पर करते, महिलाओं के सुरक्षा पर करते, बहुत है। अब आप देख रहे हैं ये पटना में किडनैप हो रहा है, लाश मिल रहा है मोतिहारी में। हमारे युवक कांग्रेस के लड़के का मर्डर हो गया, बीस दिन से उसका अपराधी पकड़ा नहीं गया। मानव श्रृंखला लगाना है तो इस पर लगाइए, लगाते जो अपराधी को पकड़ने का। जो लोग सबको कहते हैं आप जागरूक होइए, जो अपराध करे उसको पकड़ के पुलिस के हवाले कर दीजिए।
लेकिन कह रहे हैं कि ऐतिहासिक होगा, बिहार की जनता समर्थन करेगी, आप भले न करें।
<clears throat> नहीं ठीक है, अब क्या होगा वो तो उस दिन देखिएगा। जिस तरह से मिसयूज ऑफ पावर हो रहा है उसमें तो होगा ही ऐतिहासिक। स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, टीचर कॉलेज में रहते हैं, आपके स्टाफ हैं, आप उनको दबाव पूर्वक SP, collector, SDO, BDO, CO सभी को उस पर ट्रस्ट किए हुए हैं, लोग तो आएंगे ही, करेंगे ही,
मजबूरी में आएंगे।
निश्चित रूप से मजबूरी में आएंगे। कोई आदमी जाता है मन से, इसमें क्यों जाएगा, इससे क्या फ़ायदा होगा उसको।
तो आपने मदन मोहन झा जी को सुन लिया कि जो पर्यावरण को लेकर मानव श्रृंखला का आयोजन नीतीश कुमार की सरकार कर रही है, उसमें मदन मोहन झा नहीं जाने वाले हैं और बिहार की जनता किस हद तक इस मानव श्रृंखला का समर्थन करती है, ये देखने वाली बात होगी। आप भी इंतजार करिए, हम भी इंतजार करते हैं और उन्नीस तारीख की जो मानव श्रृंखला होगी उसकी सबसे पहली तस्वीर आप तक हम लेकर आएंगे। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसे जारी रखिएगा।